हाँ जी बेटा देखिए मैं करवा रहा हूँ बेटा क्वेश्चन नंबर एट जो मैंने आपको करने के लिए दिया था, मैं करवाता हूँ बेटा इसे। हाँ जी देखिए हमें करना क्या है इसमें, एग्जम्प्टेड अमाउंट बेटा निकालना है, computation of exempted amount of leave encashment. हाँ जी बेटा जो छुट्टियों का उसको वेतन मिला है रिटायरमेंट पे, उसका बेटा एग्जम्प्टेड अमाउंट कैसे निकालेंगे। देखिए सबसे पहला पॉइंट, इसमें बेटा मैंने चार पॉइंट बताए थे आपको। फर्स्ट पॉइंट बेटा क्या होता है, actual amount received. Actual amount received बेटा हमें गिवन है एक लाख उनतीस हज़ार पाँच सौ तो उसको सैलरी मिली है छुट्टियों के बदले में, और प्लस छप्पन सौ रुपये बेटा उसको डीए भी मिला है। हाँ जी बेटा टोटल बताओ बेटा कितना हो गया, एक लाख पैंतीस हज़ार सौ रुपये। सेकंड नंबर पे बेटा स्टैट्यूटरी लिमिट, स्टैट्यूटरी लिमिट बेटा मैंने आपको लिख बताई हुई है जो आपको ध्यान रखनी है, थ्री लाख। तीसरे नंबर पे बेटा है ten multiplied by average salary, और एक बेटा ये बताया था approved period, approved period multiplied by average salary. हाँ जी बेटा ये दोनों कैलकुलेशन हमने करनी है। तो पहले बेटा वर्किंग नोट बना लेते हैं। वर्किंग नोट में हमें क्या कैलकुलेट करना है, एवरेज सैलरी। एवरेज सैलरी का बेटा फॉर्मूला क्या होता है बताइए। एवरेज सैलरी का बेटा फॉर्मूला हमारा ये होता है, बेसिक पे टेन मंथ्स की बेटा बेसिक पे लेनी है, टेन मंथ्स का हमें डियरनेस पे लेना है और कमीशन ऑन सेल और डिवाइडेड बाय टेन। बेसिक पे बेटा पर मंथ दे रखी है उन्नीस दो सौ, उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये जो बेसिक पे है ये एक महीने की है। एवरेज का मतलब बेटा टेन मंथ्स का एवरेज है, टेन मंथ्स का एवरेज मतलब पर मंथ हो गया बेटा। और डियरनेस पे, डियरनेस पे बेटा हमारे को दे रखा है आठ सौ, आठ सौ इंटू टेन और कमीशन ऑन सेल जीरो और डिवाइडेड बाय टेन। ये बेटा बताओ कितना आ रहा है, ये बेटा आ जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। ये बेटा हमारी एवरेज सैलरी आएगी। यहाँ पे कैलकुलेट करो टेन मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी थाउजेंड, हाँ जी बेटा दो लाख ही आ गया।
और एक बेटा हमें अप्रूव्ड पीरियड, अप्रूव्ड पीरियड कितना दिया हुआ है, उन्नीस महीने। हाँ जी बेटा, उन्नीस महीने की छुट्टियाँ उसने नहीं ली, उन्नीस महीने की छुट्टियाँ रिटायरमेंट तक उसकी एक्यूमुलेट हो गई और मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी थाउजेंड। हाँ जी बेटा, ये कितना आएगा, तीन लाख अस्सी हज़ार। तो चारों में बेटा विच एवरेज लेस देख लो, चारों में बेटा विच एवरेज लेस कौन सी फिगर बन रही है? हाँ जी बेटा, one lakh thirty five thousand one hundred. ये बेटा हमारा एग्जम्प्टेड अमाउंट आएगा। ठीक है जी, और यही आंसर है। टैक्सेबल अमाउंट नहीं पूछा, अगर टैक्सेबल अमाउंट पूछा गया हो तो कैसे करेंगे? हाँ जी बेटा, टैक्सेबल अमाउंट पूछे तो आपको क्या करना है, एक लाख पैंतीस हज़ार सौ रुपये मिले थे और सारे के सारे एग्जम्प्ट हो गए। हाँ जी बेटा, टैक्सेबल अमाउंट बेटा नील आ जाएगा। हाँ जी बेटा बताइए। हम्म, एक मिनट बेटा, क्या लिखा हुआ है, he had availed nineteen months earned leave while in service on the basis of thirty days. अच्छा जी, हाँ जी बेटा, उन्नीस महीने की वो छुट्टियाँ ले चुका है। टोटल सर्विस उसने कितने साल की है? टोटल सर्विस बेटा उसने की है छब्बीस साल। हाँ जी बेटा, एक मिनट बेटा ध्यान से सुनो। हाँ जी बेटा, यहाँ पे बेटा जो आएगा ट्वेंटी सिक्स ईयर्स की उसकी सर्विस है। ये वाला पॉइंट बेटा एक बार ध्यान से देखो, फोर्थ वाला पॉइंट दोबारा से। अप्रूव्ड पीरियड बेटा कैसे निकलेगा? अप्रूव्ड पीरियड क्या होता है, जितने महीने की छुट्टियाँ कर्मचारी ने नहीं ली। ध्यान से देखो बेटा, छब्बीस ईयर उसने सर्विस की है, छब्बीस साल में उसकी छब्बीस महीने की छुट्टियाँ बनती थी तीस दिन के आधार पे, और उसने ली कितनी है, उन्नीस। हाँ जी बेटा, ये लास्ट वाला पॉइंट बेटा गलत है, थोड़ा सा इसको ठीक कर लो। ट्वेंटी सिक्स ईयर की टोटल सर्विस, ट्वेंटी सिक्स मंथ्स की वो छुट्टियाँ ले सकता था और नाइनटीन मंथ्स की उसने ली हैं, तो सेवन मंथ्स वो हैं जो छुट्टियाँ उसने अवेल नहीं करी। हाँ मुझे पढ़ने में गलती लगी है बेटा, सेवन मंथ्स आएगा, यहाँ पे सेवन कर दीजिएगा, यहाँ पे सेवन, अप्रूव्ड पीरियड सेवन बनेगा, तो ये बेटा अमाउंट आएगा वन फोर्टी। हाँ जी बेटा, लो जी मैंने उसको ऐसे पढ़ लिया, ही हैड नॉट अवेल्ड।
नॉट अवेल्ड नहीं है बेटा, अवेल्ड लिखा हुआ है। अवेल्ड का मतलब जो उसने छुट्टियाँ ली हैं, उन्नीस महीने की छुट्टियाँ वो ले चुका है, और ले कितने महीने की सकता था? छब्बीस महीने की। तो छब्बीस में से उन्नीस माइनस कर दो तो सात महीने की छुट्टियाँ उसने नहीं ली। लो बेटा सेवन इंटू, अब which average less by chance वही आ रहा है। एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड बेटा नीचे दिया हुआ है, देखो लास्ट में लिखा हुआ है उसको कितना पैसा मिला है, एक लाख उनतीस हजार पाँच सौ रुपये तो सैलरी और छप्पन सौ रुपये बेटा डीए का। किसके बदले में मिला है? In respect of earned leave. ठीक है, ये एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड बेटा मैंने कुछ कैलकुलेशन नहीं किया, ये क्वेश्चन में दे रखा है लास्ट लाइन में। चलो जी आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बेटा आगे मूव करें, बताइए। चलो जी, हाँ जी बेटा अब सभी बच्चे इस पे आ जाओ, शॉर्ट क्वेश्चन में बेटा एट्थ पे आ जाइए। हाँ जी बेटा सम नंबर एट्थ शॉर्ट। हाँ जी बेटा पढ़िए, इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं। क्या कहता है? Mister Ghosh retires on thirty first October. हाँ जी बेटा देखिए मैं साथ साथ चलो लाइन ड्रॉ करके आपको समझा देता हूँ। हाँ जी बेटा ये हमारा बेटा प्रीवियस ईयर है नाइनटीन ट्वेंटी, ये बेटा हमारा एक चार उन्नीस और इकतीस तीन बीस। क्या कहता है बेटा? इकतीस दस उन्नीस को, इकतीस अक्टूबर उन्नीस को मिस्टर घोष रिटायर हुए, ये उनकी डेट ऑफ रिटायरमेंट है। अच्छा जी आगे क्या कहता है? उसको बेटा एक लाख बानवे हजार पे लीव सैलरी के मिले, ठीक है जी, फॉर ट्वेल्व मंथ्स, बारह महीने की। हिज एम्प्लॉयर, उसका जो एम्प्लॉयर है उसको साल में बेटा डेढ़ महीने की छुट्टी अलाउ करता था, एक साल में डेढ़ महीने की छुट्टियाँ उसको अलाउड थी। अच्छा, और वो कितने महीने की छुट्टियाँ ले चुका? हाँ जी बेटा अठारह महीने की बेटा वो छुट्टियाँ ले चुका है, लीव अवेल्ड। और his salary for two thousand eighteen nineteen, salary बेटा दे रखी है बारह हज़ार थी दो हज़ार अठारह उन्नीस की, और एक चार उन्नीस से उसकी सैलरी बेटा सोलह हज़ार पे हो गई पर मंथ। चलो जी, compute the taxable amount of leave encashment. हमें क्या करना है? लीव इनकैशमेंट का बेटा टैक्सेबल अमाउंट निकालना है। देखिए कैसे करेंगे। हाँ जी बेटा पहले सम बेटा पूरा हो लेने दो, फिर डाउट्स लिखना। देखिए हाँ जी बेटा, computation of हाँ जी बेटा, एग्जम्प्टेड अमाउंट, पहले एग्जम्प्टेड अमाउंट निकालेंगे फिर टैक्सेबल निकालेंगे। तो exempted amount of leave encashment, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है बेटा, बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये क्वेश्चन। सबसे पहले एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड, देखो जी एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड जो है वो बेटा दिया हुआ है एक लाख बानवे हज़ार। हाँ जी बेटा लिख दूँ यहाँ rupees one lakh ninety two thousand. हाँ जी बेटा, दूसरे नंबर पे बेटा क्या लिखेंगे, स्टैट्यूटरी लिमिट। स्टैट्यूटरी लिमिट बेटा कितनी बनेगी बताओ, रुपीज़ थ्री लाख। चलिए third point, average salary multiplied by ten, और fourth point approved period, approved period multiplied by ten. हाँ जी बेटा, ये हमें कैलकुलेट करने हैं दोनों पॉइंट। अब इसके लिए बेटा आपको वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा। वर्किंग नोट में हमें दो चीज़ें निकालनी है, एक बेटा ए एस एवरेज सैलरी। हाँ जी बेटा ध्यान से सुनिए, एक तो बेटा मैं निकालूँगा अप्रूव्ड पीरियड, तो मैं पहले अप्रूव्ड पीरियड निकाल रहा हूँ बेटा, कैलकुलेशन ऑफ अप्रूव्ड पीरियड। हाँ जी बेटा, अप्रूव्ड पीरियड कैसे निकालेंगे देखिए, अप्रूव्ड पीरियड बेटा निकालने के लिए पहले ये देखो एम्प्लॉय ने, हाँ जी बेटा देखो, तो सबसे पहले बेटा हम अप्रूव्ड पीरियड निकालते हैं। अप्रूव्ड पीरियड बेटा निकालने का तरीका क्या होता है, हाँ जी बेटा पहले लिखो यहाँ पे total, total leaves, total leave as per IT norms, income tax के नॉर्म्स के हिसाब से कितनी छुट्टियाँ बनती हैं। हाँ जी बेटा ध्यान से देखो, उसने ट्वेंटी ईयर सर्विस की है और उसका एम्प्लॉयर एक साल में डेढ़ महीने की छुट्टी अलाउड करता है। तो मैंने आपको कितना बताया था, हाँ जी बेटा डेढ़ महीना तो लेना ही नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा वन मंथ हो सकता है। हाँ जी बेटा ट्वेंटी इंटू वन, एक साल में बेटा एम्प्लॉयर भले ही डेढ़ महीने की छुट्टी अलाउ करता हो, बट आपने वन मंथ से ज़्यादा नहीं लेना। तो ट्वेंटी इंटू वन बेटा कितना हो गया, ट्वेंटी मंथ्स और लेस। हाँ जी बेटा लीव्स अवेल्ड, कितने महीने की बेटा उसने छुट्टियाँ ली हैं, क्वेश्चन में लिखा हुआ है अठारह महीने की छुट्टियाँ वो ले चुका, तो अप्रूव्ड पीरियड, हाँ जी बेटा ये आ जाएगा, ये अप्रूव्ड पीरियड है।
हाँ जी बेटा, तो आपको करना क्या है, हाँ जी बेटा यहाँ लिख दो अप्रूव्ड पीरियड, अप्रूव्ड पीरियड बेटा और मल्टीप्लाइड बाय यहाँ पे था एवरेज सैलरी। हाँ जी बेटा, यहाँ पे हमारा क्या था, एवरेज सैलरी। अप्रूव्ड पीरियड बेटा कितना है, अप्रूव्ड पीरियड हमारा है टू मंथ्स। हाँ जी, अब बेटा इसको हमने किससे मल्टीप्लाई करना है, एवरेज सैलरी से। बेटा मैंने ठीक कर दिया है। हाँ जी बेटा, वो गलत एवरेज यहाँ पे approved period multiplied by average salary था। हाँ ठीक है, कोई बात नहीं। हाँ जी बेटा, होती रहती हैं बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी गलतियाँ। चलो जी देखिए, हाँ जी बेटा बताइए, अप्रूव्ड पीरियड पहले बताओ बेटा, क्लियर है या नहीं है? अप्रूव्ड पीरियड क्लियर है या नहीं है, तब आगे बढ़ेंगे। हाँ जी बेटा, एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड हो गया हमारा, स्टैट्यूटरी लिमिट हो गया। अब हमारा मेन चीज़ क्या रह गई, मेन चीज़ बेटा हमारी रह गई एवरेज सैलरी। लो जी अब आ जाओ एवरेज सैलरी। हाँ जी बेटा, एवरेज सैलरी कैसे निकाल लेंगे, नेक्स्ट वर्किंग नोट बेटा आ जाओ, एक वर्किंग नोट और बनाते हैं। हाँ जी बेटा, कैलकुलेशन ऑफ एवरेज सैलरी। हाँ जी बेटा, एवरेज सैलरी कैसे निकाल लेंगे जी। एवरेज सैलरी के लिए बेटा पहले ये देखो, रिटायरमेंट से पहले के दस महीने, रिटायरमेंट से पहले के बेटा दस महीने कौन से बनेंगे। रिटायर कब हुआ ये, इकतीस दस उन्नीस को। हाँ जी बेटा, तो रिटायरमेंट से पहले के दस महीने बेटा क्या बनेंगे बताओ। इकतीस दस उन्नीस को अगर कोई रिटायर होता है, हाँ जी बेटा, हाँ तो जनवरी टू अक्टूबर। हाँ जी बेटा, इकतीस दस उन्नीस को अगर कोई रिटायर हुआ है तो बेटा उसका जो बनेगा जनवरी उन्नीस। हाँ जी बेटा, लो जी मैं बना देता हूँ यहाँ पे जनवरी उन्नीस, ये बेटा डेट मैंने बना दी यहाँ पे। लो जी, ये है एक जनवरी उन्नीस, एक जनवरी उन्नीस से लेकर इकतीस दस उन्नीस तक ये बेटा टेन मंथ्स बनेंगे हमारे, यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये बेटा हमारे टेन मंथ्स हो गए। अब देखो ध्यान से क्वेश्चन में क्या कह रखा है, हाँ जी बेटा, 2018-19 में उसकी सैलरी थी बारह हज़ार और एक चार उन्नीस से बेटा सोलह हज़ार हो गई। सुनो जी, यहाँ पे बेटा यहाँ से सैलरी सोलह हज़ार हो गई है, यहाँ से सोलह हज़ार हो गई है। इससे पहले कितनी थी? इससे पहले थी बारह हज़ार। इस, इस पीरियड में, हाँ जी बेटा, इस पीरियड में जो उसकी सैलरी थी वो थी बारह हज़ार और बाद में एक चार उन्नीस से बेटा कितनी हो गई है? सोलह हज़ार। तो आप ये देखो टेन मंथ्स में, टेन मंथ्स में बेटे कितने तो बारह हज़ार वाले महीने हैं और कितने सोलह हज़ार वाले। तो अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक, हाँ जी बेटा कितने बनेंगे? सेवन मंथ्स। ये बेटा सेवन मंथ्स तो ये बन रहे हैं, सेवन मंथ्स तो बेटा ये आ जाएंगे। और ये वाले बेटा कितने बन रहे हैं? यहाँ पे जो टाइम पीरियड है ये बनेगा थ्री मंथ्स। तो तीन महीने तो बेटा बारह हज़ार के हिसाब से ले लो। लो बेटा यहाँ मैं लिख रहा हूँ, पहले मैं बेसिक पे निकाल रहा हूँ टेन मंथ्स की, सिर्फ बेसिक पे, एवरेज सैलरी बाद में निकाल लेंगे, पहले बेसिक पे twelve thousand multiplied by three और प्लस सोलह हज़ार मल्टीप्लाइड बाय सात। हाँ जी बेटा ज़रा टोटल करना, बेसिक पे बेटा बताओ मुझे कितनी आ गई। बेसिक पे बेटा आ गई एक लाख अड़तालीस हज़ार। चलो जी, डियरनेस पे बेटा देखो है, डियरनेस पे क्वेश्चन के अंदर है कहीं? डियरनेस पे बेटा नहीं है, और कमीशन ऑन सेल भी नहीं है। डियरनेस पे बेटा कितना हो गया? जीरो। कमीशन ऑन सेल भी कितना हो गया? जीरो। तो बेटा अब एवरेज सैलरी निकालते हैं। एवरेज सैलरी ए एस कैसे निकलेगी? One lakh forty eight thousand ten months की ये, प्लस जीरो प्लस जीरो और डिवाइडेड बाय बेटा टेन, तो रुपीज़ चौदह हज़ार आठ सौ। ये बेटा हमारी एवरेज सैलरी आ गई। तो यहाँ बेटा कर दो, हाँ जी बेटा, चौदह हज़ार आठ सौ मल्टीप्लाइड बाय टेन, चौदह हज़ार आठ सौ और मल्टीप्लाइड बाय टेन, एक लाख अड़तालीस हज़ार बेटा ये हो गया। और यहाँ पे बेटा टू मल्टीप्लाइड बाय चौदह आठ सौ, हाँ जी बेटा कितना हो गया ये? हाँ जी बेटा बताइए, ये बेटा बना उनतीस हज़ार छः सौ। हाँ जी बेटा, तो which average less, which average less बेटा चारों में देख लो, चारों में बेटा विच एवरेज लेस कौन सा अमाउंट बन रहा है? उनतीस छः सौ। तो उनतीस छः सौ बेटा क्या हो गया? एग्जम्प्टेड अमाउंट, ये हमारा एग्जम्प्टेड अमाउंट आया। हमें चाहिए क्या? हमें चाहिए बेटा टैक्सेबल।
टैक्सेबल अमाउंट कैसे निकलेगा? टैक्सेबल अमाउंट होता है actual amount received minus exempted amount. Actual amount बेटा रिसीव कितना हुआ था? एक लाख बानवे हज़ार। और एग्जाम्प्ट कितना हो गया? उनतीस हज़ार छः सौ। तो बेटा टैक्स कितने पे लगेगा? सैलरी हेड में कितना अमाउंट शामिल होगा? One lakh sixty two thousand four hundred. लो जी बताओ बेटा। हाँ जी बेटा बताइए, इस सब में बेटा कोई दिक्कत? चलो जी एक सम बेटा और करेंगे हम और फिर क्लास को ओवर करेंगे। एक सम बेटा सभी बच्चे क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर बेटा इलेवेंथ निकाल लीजिए। इलेवेंथ सम बेटा लॉन्ग वाला निकालना है, लॉन्ग क्वेश्चंस का, शॉर्ट का नहीं, लॉन्ग क्वेश्चंस का। पढ़ो बेटा इस सम को। इलेवन सम में बेटा क्या कहता है? Mister Nayyar is working in a jute mill company. Mister Nayyar एक कंपनी में काम करता है कैलकाटा में। कौन सी डेट से? एक मार्च 2012 से। उसका ग्रेड पे दिया हुआ है, साथ में बेटा डियरनेस अलाउंस दिया हुआ है ट्वेंटी परसेंट ऑफ बेसिक पे, जिसमें से आधा DA under the terms of employment, यानी कि आधा डीए जो है उसको डियरनेस पे मानना है। ट्वेल्व परसेंट ऑफ his salary और वन हाफ डीए वो आरपीएफ में, आरपीएफ के अंदर बेटा उसका कंट्रीब्यूशन दिया हुआ है बारह परसेंट। उसने प्रीवियस ईयर के दौरान एक लोन भी लिया है चालीस हज़ार रुपये का प्रोविडेंट फंड से अपनी डॉटर की मैरिज के लिए। एम्प्लॉयर से बेटा लोन लिया, जो प्रोविडेंट फंड से उसने पैसा निकाला है, जिसमें से चार हज़ार रुपये वो हर महीने लौटाएगा वापस। चलो जी आगे क्या कहता है? हाँ जी बेटा, he has been provided with Rent Free House. उसको बेटा Rent Free House की सुविधा भी मिली हुई है, और जो मकान उसको मिला हुआ है उसका उचित किराया चवालीस हज़ार रुपये फेयर रेंट दिया हुआ है। इसके अलावा उसको कन्वेंस अलाउंस मिल रहा है for private purpose, medical allowance बेटा चार सौ रुपये per month, servant allowance four hundred per month. एक लाख बीस हज़ार रुपये उसको लीव सैलरी के भी मिले हैं।
हाँ जी बेटा, आगे क्या कहता है, उसको गार्डनर की सुविधा दी हुई है, कुक की सुविधा दी हुई है। हाँ जी बेटा, इसके अलावा उसको बेटा एक छोटी कार भी मिली हुई है। कार दोनों कामों के लिए यूज होती है, office as well as private. और मिस्टर नैयर के दो बच्चे कंपनी के स्कूल में पढ़ रहे हैं। कंपनी का बेटा जो खुद का एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है एम्प्लॉयर का। और एक बच्चे पे जो खर्चा आता है छः सौ रुपये per month. Compute mister Nayyar taxable salary assuming that salary is due on the first day of next month. ये लाइन बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। सैलरी कब ड्यू होती है? First day of next month. देखिए कैसे करेंगे। हाँ जी बेटा, पहले मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ। हाँ जी बेटा, ये हमारा प्रीवियस ईयर है 1920, एक चार उन्नीस और यहाँ बेटा इकतीस तीन बीस। हाँ जी बेटा, पहले पे स्केल दिया हुआ है उसका, पे स्केल बेटा लिख लेते हैं। पे स्केल कौन सी डेट से एप्लीकेबल है? हाँ जी बेटा, एक मार्च बारह से। लो बेटा, एक तीन बारह से एक तीन तेरह, फिर बेटा तेरह चौदह, लो बेटा ये लिखते जाओ, चौदह पंद्रह, पंद्रह सोलह, सोलह सत्रह, सत्रह अठारह, अठारह उन्नीस, उन्नीस बीस और बीस इक्कीस, एक तीन बीस से एक तीन इक्कीस। हाँ जी बेटा देखिए, हाँ जी बेटा पहले कितनी थी उसकी सैलरी? हाँ जी बेटा एट थाउजेंड, पहले एट थाउजेंड थी, एट थाउजेंड के बाद बेटा फिर एट्टी फोर हंड्रेड, फिर बेटा कितनी हो गई एट्टी एट हंड्रेड, फिर बेटा नाइन्टी टू हंड्रेड, फिर ninety six hundred, ninety six hundred के बाद बेटा दस दो सौ या टेन थाउजेंड बनेगी, सॉरी टेन थाउजेंड के बाद टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड, फिर बेटा दस आठ सौ, और दस आठ सौ में बेटा चार सौ जोड़ दो ग्यारह दो सौ, ठीक है। चलो जी, हाँ जी बेटा, इस क्वेश्चन में ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि कर्मचारी रिटायर हुआ है, रिटायर बेटा हुआ ही नहीं है, तो कैसे करेंगे? देखो रिटायरमेंट की डेट बेटा देखो पूरे समय कहीं दे रखी है, पूरे समय कहीं भी रिटायरमेंट की डेट नहीं है। तो आप सिंपल क्या करो, अपना जैसे टैक्सेबल सैलरी निकालते हो, हाँ जी बेटा, कंप्यूटेशन ऑफ टैक्सेबल सैलरी, फॉर्मेट बेटा हम बना लेते हैं पार्टिकुलर और अमाउंट। लो जी, सबसे पहले बेटा किस पे आ जाओ, बेसिक पे। हमें बेसिक पे कौन से ईयर की चाहिए, हमारा प्रीवियस ईयर ये है 1920, 1 अप्रैल 19 से, हाँ जी बेटा मुझे इस ईयर की बेसिक पे चाहिए 19-20 की, तो 1 अप्रैल 19 से और 31 मार्च 20 तक की बेटा बेसिक पे निकाल लीजिए। हाँ जी बेटा बेसिक पे देखो एक चार उन्नीस, एक चार उन्नीस का बेटा महीना किस में आएगा, सुनो जी ये बेटा है एक तीन उन्नीस, एक तीन उन्नीस से एक तीन बीस है ये। जरा मुझे ये बताओ एक तीन उन्नीस से एक तीन बीस के बीच में, हाँ जी बेटा ये भी डेट आएगी एक चार उन्नीस। हाँ जी बेटा दस हज़ार आठ सौ, सुनो बेटा ये जो दस हज़ार आठ सौ है, अच्छा सैलरी हमने इस क्वेश्चन में ये भी ध्यान रखना है कहाँ से कहाँ तक की लेनी है। हाँ जी बेटा सैलरी कब ड्यू हो रही है, on the first day of next month, तो सैलरी बताओ कहाँ से कहाँ तक की लेंगे। हाँ जी बेटा सैलरी लेंगे मार्च टू फेब, हमें मार्च 19 से फेब 20 तक जाना है। तो पहले मार्च 19 का महीना बेटा देखो कि कहाँ पर आएगा, मार्च 19 का महीना लो जी इसी में आएगा। हाँ जी बेटा, और फेब 19 तक, फेब 19 तक बेटा सारा का सारा यही चलेगा, दस आठ सौ ही। ग्यारह दो सौ में बेटा कुछ आ रहा है, ग्यारह दो सौ वाले में तो कुछ भी नहीं आएगा। हमारी जो डेट दे रखी है एक तीन उन्नीस से एक तीन बीस। हाँ जी बेटा ध्यान से देखो, सारा का सारा इसमें आ जाएगा, सारे के सारे मंथ्स दस आठ सौ में आ रहे हैं। हाँ जी फेब ट्वेंटी भी तो बेटा इसी में ही आएगा, ये एक तीन बीस तक है तो फेब का महीना भी बेटा इसी में आएगा। विकास दस हज़ार आठ सौ इंटू ग्यारह आप लिख रहे हो, हाँ जी बेटा दस आठ सौ इंटू बारह ही आएगा। देखो आपको ये देखो ना मार्च उन्नीस टू फेब ट्वेंटी लेना है, ठीक है, तो फेब ट्वेंटी का महीना बेटा इसी में तो आ रहा है। फेब ट्वेंटी देखो ग्यारह दो सौ में थोड़ी जाएगा, ग्यारह दो सौ कब से शुरू है, एक मार्च बीस से, और हम ले, ले रहे हैं फेब ट्वेंटी तक, तो बेसिक पे बेटा सारी की सारी दस हज़ार आठ सौ मल्टीप्लाइड बाय बारह, हाँ जी बेटा कितनी आएगी, एक लाख उनतीस हज़ार छः सौ। लो बेटा बेसिक पे हो गई। अब आ जाओ बेटा डीए, सभी बच्चे बेटा डीए देखो, डीए कितना दिया हुआ है, डीए ट्वेंटी परसेंट, इसका बेटा ट्वेंटी परसेंट करना, एक उनतीस छः सौ का ट्वेंटी परसेंट, हाँ जी बेटा, एक लाख उनतीस हज़ार छः सौ का ट्वेंटी परसेंट बेटा कितना बनेगा? चौंसठ हज़ार आठ सौ। लो बेटा ये हो गया। अब चौंसठ आठ सौ जो डीए है उसमें fifty percent, fifty percent DA बेटा वो वाला है डियरनेस पे, तो मैं लिख देता हूँ ब्रैकेट में अंदर बत्तीस हज़ार चार सौ रुपये। चौंसठ आठ सौ में से बत्तीस हज़ार चार सौ रुपये बेटा डियरनेस पे भी है। चलो जी, टोटल तो बाहर चौंसठ आठ सौ ही आएगा, अंदर की साइड लिख देना इस चौंसठ आठ सौ में कितना डीपी है, बत्तीस चार सौ। चलो जी आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बेटा, उसके बाद दिया हुआ है एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स आरपीएफ। हाँ जी बेटा, एम्प्लॉयर का बेटा कंट्रीब्यूशन कितना है? ट्वेल्व परसेंट, और बारह परसेंट तक तो एग्जाम्प्ट होता है। हाँ जी बेटा, employer contribution in RPF fully exempt आ जाएगा बेटा, बारह परसेंट तक है, बारह परसेंट तक एग्जाम्प्ट होता है। आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बेटा, प्रोविडेंट फंड से उसने लोन पैसा लिया है, अपने ही प्रोविडेंट फंड, प्रोविडेंट फंड बेटा किसका है? कर्मचारी का है, उसमें से लोन लिया है। यदि कोई कर्मचारी प्रोविडेंट फंड से अपना ही पैसा लोन के रूप में लेता है तो उसे बेटा लोन नहीं माना जाएगा। सुनो जी ध्यान से। हाँ जी बेटा, एक लाख उनतीस हज़ार छः सौ का ट्वेंटी परसेंट बेटा मुझे तो चौंसठ आठ सौ बताया है, ये किसने बताया बेटा? Sixty four thousand eight hundred chat box में आपने ही मुझे बताया था। चलो मैं ठीक कर देता हूँ। हाँ जी बेटा बताओ कितना है, कितना लिखूँ आप बता दो। हाँ जी बेटा पच्चीस नौ सौ बीस। बेटा कैलकुलेशन को पहले कंफर्म किया करो तब मुझे बताया करो। हाँ जी बेटा पच्चीस हज़ार नौ सौ बीस का फिफ्टी परसेंट बताओ, अब अंदर की तरफ कितना लिखूँ? बारह नौ सौ साठ। चलो जी। हाँ जी बेटा एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन हो गया एग्जाम बंद कर दो। हाँ जी बेटा नेक्स्ट है। हाँ जी बेटा लोन, लोन जो है उसने प्रोविडेंट फंड से अपने ही पैसे से लिया, अपना ही पैसा बेटा उसने प्रोविडेंट फंड से निकाला है, तो इसको लोन ट्रीट नहीं करेंगे, ये इनकम नहीं है। खुद का पैसा अगर आप प्रोविडेंट फंड का पैसा लोन के रूप में निकालते हो तो बेटा वो इनकम ट्रीट नहीं होता, तो उसको बेटा छोड़ दो। हाँ अगर वैसे लोन लिया होता उसने एम्प्लॉयर से, फिर हम देखते कि लोन का अमाउंट ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा है या ट्वेंटी थाउजेंड से कम है, फिर इंटरेस्ट फ्री लोन की कैलकुलेशन करते। बट इस क्वेश्चन में लोन का कुछ नहीं करेंगे क्योंकि कर्मचारी ने खुद का पैसा निकाला है प्रोविडेंट फंड से, और खुद का पैसा बेटा अगर कोई निकालता है तो वो लोन थोड़े हुआ, ठीक है, तो इसको कंसीडर नहीं करेंगे। चलो जी।
हाँ जी बेटा, और क्या दे रखा है? मेडिकल अलाउंस। लो बेटा लिखो फटाफट से, मेडिकल अलाउंस कितना है? मेडिकल अलाउंस बेटा दिया हुआ है चार सौ रुपये पर मंथ। हाँ जी बेटा, चार सौ इंटू बारह, मेडिकल अलाउंस बेटा अड़तालीस सौ रुपये आ जाएगा। सर्वेंट अलाउंस, सर्वेंट अलाउंस बेटा कितना है? करेंगे बेटा, Rent Free House भी करेंगे, पहले अलाउंसेज लिख रहा हूँ मैं। Servant allowance four hundred into twelve, हाँ जी बेटा अड़तालीस सौ रुपये सर्वेंट अलाउंस भी है। कन्वेंस अलाउंस, कन्वेंस अलाउंस के आगे लिखा हुआ है फॉर प्राइवेट पर्पज, ये भी बेटा फुली टैक्सेबल हो जाएगा। अगर ऑफिशियल पर्पज के लिए होता कन्वेंस अलाउंस तो फिर इसका रूल वो होता है amount received minus amount spent, but clear लिखा हुआ है कन्वेंस अलाउंस के आगे प्राइवेट पर्पज के लिए मिला है, प्राइवेट पर्पज के लिए मिला है तो फुली टैक्सेबल। अगर ऑफिशियल पर्पज के लिए हो तो बेटा इसका रूल होता है amount received minus amount spent. चलो जी, हाँ जी बेटा आगे बढ़ते हैं। और बेटा क्या दिया हुआ है? हाँ जी बेटा, एक तो हमने value of rent free house यहाँ बेटा निकाल लेते हैं, value of rent free house, ये इसका वर्किंग नोट बनाएँगे अभी, तो इसको मैं फिल इन द ब्लैंक्स छोड़ देता हूँ अभी खाली। हाँ जी बेटा, इसके अलावा उसको बेटा लीव सैलरी का पैसा मिला है, लीव सैलरी का बेटा पैसे का क्या करेंगे बताओ, अपने अपने व्यूज लिखो चैट बॉक्स में। लीव सैलरी, लीव सैलरी का पैसा अभी कर्मचारी रिटायर नहीं हुआ, ड्यूरिंग द सर्विस ही बेटा निकलवा लिया। अगर ड्यूरिंग द सर्विस कोई कर्मचारी लीव सैलरी का पैसा निकालता है तो सुबह ही मैंने बताया था क्या होता है बताओ, फुली टैक्सेबल, वेरी गुड, एक लाख बीस हजार पे फुली टैक्सेबल। हाँ जी बेटा, लो जी, अगर रिटायर होता फिर बेटा वो चार पॉइंट लगाएँगे, फुली टैक्सेबल हो गया एक लाख बीस हजार, तो कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है। अब गार्डनर सैलरी पे आ जाओ। हाँ जी बेटा, गार्डनर की सैलरी कितनी है? वन फिफ्टी पर मंथ। गार्डनर और एक कुक मिला हुआ है, दोनों के बेटा one fifty into twelve, one fifty into twelve बेटा अठारह सौ, अठारह सौ लिख दो। चलो जी आगे बढ़ते हैं। फिर बेटा ये लिखा हुआ है उसको कार मिली हुई है। हाँ जी बेटा, कार किस पर्पज़ के लिए मिली हुई है? स्मॉल कार है और दोनों कामों के लिए। हाँ जी बेटा, और कार के खर्चे कौन कर रहा है? हाँ जी बेटा, कुछ नहीं दिया हुआ, कार के खर्चे कौन कर रहा है, तो आप नीचे नोट दे देना, एम्प्लॉयर ही मान लेंगे। स्मॉल कार और बेटा एम्प्लॉयर खर्चे कर रहा हो तो कितने का रेट एप्लीकेबल होगा? अठारह सौ का। लो जी, अठारह सौ इंटू बारह। हाँ जी बेटा, अठारह सौ इंटू बारह कर दो बेटा।
कितना आएगा फटाफट बताओ। इक्कीस छः सौ, इक्कीस छः सौ बेटा ये हो गया। अब आ जाओ value of rent free house. अच्छा एक वो दिया हुआ एजुकेशन फैसिलिटी। एजुकेशन फैसिलिटी बेटा एजुकेशन अलाउंस नहीं है, एजुकेशन फैसिलिटी है। कर्मचारी के दोनों बच्चे एम्प्लॉयर के इंस्टीट्यूशन में पढ़ रहे हैं और एक बच्चे पे जो खर्चा आता है वो छः सौ रुपये पर मंथ है। तो मैंने आपको लिखवाया हुआ है वन थाउजेंड पर मंथ से कम खर्चा आए तो टैक्सेबल अमाउंट नील होगा। एक बच्चे पे बेटा जो कंपनी खर्चा कर रही है वो थाउजेंड रुपीज़ से कम, मैं लिख देता हूँ लेस देन थाउजेंड है। चलो जी ये भी बेटा नील हो गया। अब आ जाओ rent free house. Rent free house की बेटा वैल्यूएशन करेंगे। पहले तो ये देखो मकान एम्प्लॉयर का खुद का है या किराए का है। किराया तो बेटा दे नहीं रखा, किराया ना दे रखा तो इसका मतलब हाँ जी बेटा खुद का है। खुद का है तो फिर जनसंख्या देखते हैं, जनसंख्या बेटा दे नहीं रखी तो जनसंख्या ना दे रखी हो तो हम क्या मान लेते हैं, कुछ भी ना दे रखा हो तो population more than twenty five lakh, पच्चीस लाख से ज़्यादा मानेंगे। और पच्चीस लाख से बेटा अगर ज़्यादा जनसंख्या हो तो उस केस में मैंने टैक्सेबल अमाउंट कितना बताया था, टैक्सेबल अमाउंट ट्वेंटी फाइव, हाँ पंद्रह परसेंट, सॉरी पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी। और सैलरी में क्या क्या लेना है, सैलरी में बेटा ये आएगा, देखो एक तो बेसिक पे फुल ले लो। सैलरी में बेटा क्या क्या लेंगे बताओ, एक तो बेसिक पे फुल लेंगे, बेसिक पे के अलावा बेटा ये ले लो डियरनेस पे, डियरनेस पे आधी लेंगे, ये बारह हज़ार नौ सौ साठ डियरनेस पे हो गया। करो बेटा टोटल करते जाओ फटाफट से। हाँ जी बेटा फटाफट करो थोड़ा सा फास्ट। एक उनतीस छः सौ प्लस बारह नौ सौ साठ प्लस अड़तालीस सौ प्लस सर्वेंट अलाउंस भी आएगा, कन्वेंस अलाउंस भी आएगा। लो बेटा इनका टोटल करके मुझे बता दो जिनको मैंने टिक मार्क किया है। एक बारह नौ सौ साठ ये एक बयालीस पाँच सौ साठ, चेक कर लो बेटा बाकी भी कहीं गलत ना बताया हो मधु ने। एक बयालीस पाँच सौ साठ मधु ने बताया मुझे, चेक कर लो बेटा। एक उनतीस छः सौ प्लस अड़तालीस सौ प्लस अड़तालीस सौ प्लस बहत्तर सौ प्लस बारह नौ सौ साठ। लो जी दीपा ने लिखा एक उनसठ तीन सौ साठ। लो जी मैं चेंज कर रहा हूँ बेटा, एक उनसठ तीन सौ साठ का पंद्रह परसेंट कर दो। एक उनसठ तीन सौ साठ का बेटा पंद्रह परसेंट फटाफट से करो जी फास्ट। तेईस हज़ार नौ सौ चार पे बेटा आ गया। लो जी ये मकान की वैल्यू आ गई अनफर्निश्ड हाउस की, फर्नीचर है नहीं बेटा तो छोड़ो। लो जी लिख दो यहाँ पे तेईस नौ सौ चार। फटाफट से बेटा टोटल करो और मुझे टैक्स ग्रॉस सैलरी बताओ, ग्रॉस सैलरी और लेस डिडक्शन। डिडक्शन बेटा मैं फिफ्टी थाउजेंड लिख रहा हूँ।
हाँ जी बेटा बताइए, ग्रॉस सैलरी बेटा बताओ फटाफट से बेटा, ग्रॉस सैलरी बताइए मेरे को, क्लास बंद होने वाली है। इन्होंने बेटा ठीक बताया, ये बिल्कुल सही है, एक उनसठ तीन सौ साठ, एक उनसठ तीन सौ साठ करेक्ट है। आपने बेटा ये नहीं लिया, डियरनेस पे भी लेना है, बारह नौ सौ साठ। ग्रॉस सैलरी बेटा बताइए जल्दी से। तीन लाख इकतालीस हजार चार सौ चौबीस में बेट-, बेटा पचास हजार माइनस कर दो, पचास हजार माइनस करेंगे तो बेटा ये आएगा दो लाख इक्यानवे हजार चार सौ चौबीस। ये बेटा हमारा आंसर है और आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, करेक्ट है। हाँ जी बेटा, चलो जी बेटा बाय बाय, क्लास बंद होने वाली है, हमारा आज का काम हो गया।